तो दोस्तों आज है 6 जुलाई 2022 और आज मैं लेके हूँ आपके लिए फिर से mishtann foods ltd का कंप्लीट शेयर एनालिसिस। और इस कंपनी के ऊपर खासकर वीडियो बनाने के लिए हमें करीम जी ने कमेंट किया था। सो अगर आपका भी कोई क्वेरीज है तो प्लीज़ नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए ताकि हम आपके लिए भी अलग से वीडियो बना सकें। और अगर आप भी दोस्तों इस कंपनी के बारे में कंप्लीट जानकारी हासिल करना चाहते हैं तो बिना स्किप किए हुए आप इस video को बिल्कुल अंत तक देखते रहिए। ये वीडियो आपके लिए भी बहुत ही हेल्पफुल साबित होने वाला है। इस video में दोस्तों सबसे पहले हम इस कंपनी का फंडामेंटल को जानेंगे बारीकी से हर एक चीज़ को और चार्ट पैटर्न को एनालाइज करके मैं आपको बताने वाला हूँ कि आपको इस वक्त इस कंपनी पे निवेश करना चाहिए कि नहीं। दोस्तों video की शुरुआत में हम इस कंपनी का क्वार्टरली रिजल्ट पर भी एक नजर डालेंगे और अगर आपके पास ट्रेडिंग करने के लिए डीमैट अकाउंट नहीं है तो video के नीचे डिस्क्रिप्शन पर मैंने लिंक दे दिया है, जैसे आप ग्रो जैसे बड़े प्लेटफॉर्म में फ्री में अपना ट्रेडिंग अकाउंट ओपन कर सकते हैं। और video के नीचे डिस्क्रिप्शन पे दिए गए लिंक को यूज़ करके अगर आप ग्रो में अकाउंट ओपन करते हो तो जैसे ही आपका अकाउंट एक्टिवेट एक्टिवेट हो जाएगा आपको हंड्रेड रुपीज़ का बोनस मिलेगा ग्रो की तरफ से, जिसका आप चाहे तो शेयर भी बाय कर सकते हैं, चाहे तो उसे अपने बैंक अकाउंट में भी ट्रांसफर कर सकते हैं। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। मैं आपको सबसे पहले इस कंपनी का फाइनेंशियल रिजल्ट आपको एक नज़र दिखा देता हूँ। तो ये है इस कंपनी का मार्च 2022 का फ्रेश क्वार्टरली रिजल्ट। रेवेन्यू पे अगर आप देखेंगे तो ईयर ऑन ईयर रेवेन्यू पे कंपनी को प्रॉफिट हुआ है छियालीस परसेंट के आसपास। नेट इनकम दोस्तों 3710 परसेंट का शानदार प्रॉफिट में है कंपनी इस साल में। अर्निंग पर शेयर में कंपनी को इस साल में प्रॉफिट हुआ है 1200 परसेंट का। नेट प्रॉफिट मार्जिन दोस्तों लगभग 2500 परसेंट का शानदार प्रॉफिट में है कंपनी इस साल में। ऑपरेटिंग इनकम में दोस्तों कंपनी तेरह सौ ग्यारह परसेंट के आसपास शानदार प्रॉफिट में है और कॉस्ट ऑफ रेवेन्यू पे कंपनी प्रॉफिट में है आपका 28 परसेंट के आसपास। तो दोस्तों क्वार्टरली रिजल्ट के मुताबिक भी कंपनी बहुत ही मतलब एक बेहतरीन आपका यहाँ पे दिखाया है कंपनी का जो रिजल्ट है। तो चलिए एक नज़र हम इस कंपनी का फंडामेंटल को समझ लेते तो मैं लेके चलता हूँ आपको स्क्रीनर डॉट इन पे। तो मैं आपको लेके आ चुका हूँ स्क्रीनर डॉट इन पे। आपको शॉर्टकट में बता दूँ ये कंपनी जो है ये एफ एम सी जी का पेनी स्टॉक्स है, ठीक है। इस कंपनी का टोटल मार्केट कैप यहाँ पे दिखा देता हूँ आठ सौ एट नाइन्टी टू करोड़ का कंपनी का मार्केट कैप है। करंट शेयर प्राइस आठ रुपया मतलब नौ रुपये के आसपास जा चुका है। हाईएस्ट बनाया था कुछ दिन पहले बीस रुपये के आसपास। और अगर लोएस्ट प्राइस देखा जाए तो इस साल में इस कंपनी का लोएस्ट प्राइस रहा दो रुपया तिरासी पैसा। प्राइस अर्निंग रेशियो के मुताबिक दोस्तों कंपनी का जिस जैसे जैसे शेयर प्राइस भी सस्ता हो गया वैसे वैसे इस कंपनी का वैल्यूएशन भी सस्ता हो गया। तो लॉन्ग टर्म के लिए बिल्कुल निवेश कर सकते हैं प्राइस अर्निंग रेशियो के मुताबिक, लेकिन आपको मार्केट का डायरेक्शन भी समझना ज़रूरी है। नहीं तो अगर आप गलत टर्म टाइम पे सही समय पे सही शेयर पे भी निवेश करेंगे तो वो भी आपको नुकसान दे सकता है। रही बात बुक वैल्यू, कंपनी का बुक वैल्यू इस वक्त एक रुपया एक पैसा है। ये कंपनी आपको थोड़ा बहुत डिविडेंड भी दे देता है। इसका रिटर्न ऑफ कैपिटल एम्प्लॉयड आप देख सकते हो लगभग अड़तीस परसेंट के आसपास है। मैं एटलीस्ट एक्सपेक्ट करता हूँ चौदह परसेंट प्लस, ठीक है। बट यहाँ पे आउट आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस है, यहाँ पे साढ़े छत्तीस परसेंट के आसपास यहाँ पे रिटर्न ऑन इक्विटी है। यहाँ पे लगभग मैं तेरह परसेंट के आसपास आपका एक्सपेक्ट करता था। तो यहाँ पे ठीक ठाक नंबर है, आप यहाँ पे देख सकते हो कंपनी का फेस वैल्यू इस वक्त एक रुपये का है। तो थोड़ा सा और स्क्रॉल डाउन करके जो बाकी सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं मैं आपको दिखा देता हूँ।
तो यहाँ पे आप देख सकते हो कंपनी का जो उधारी पे बिजनेस था उसमें काफ़ी इंप्रूवमेंट लाया है। दूसरा यहाँ पे कंपनी जो आने वाला क्वार्टर रहेगा और भी अच्छा आने की एक्सपेक्ट करता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ जिससे आपको फ़र्क पड़ता है, जो आपको प्रॉफिट दिला सकता है, वो है कंपनी का प्रॉफिट ग्रोथ। बीते पाँच सालों के मुकाबले में कंपनी का प्रॉफिट ग्रोथ अस्सी परसेंट से भी ज़्यादा बढ़ चुका है। तो डेफिनेटली कंपनी को अगर प्रॉफिट होगा तो आपको भी प्रॉफिट होगा, रिटेल में प्रॉफिट होगा, ठीक है। और डिविडेंड के मामले में यहाँ पे डिविडेंड बहुत ही अच्छा खासा डिविडेंड दे रहा है कंपनी इस वक्त। तो लॉन्ग टर्म के लिए आप बिल्कुल निवेश कर सकते हैं। अगर आप अच्छा फंडामेंटल वाले कंपनी का आप तलाश में हैं तो ये आपके लिए बहुत ही अच्छा साबित हो सकता है। मैं फिर से कहता हूँ, आपको मार्केट का डायरेक्शन समझना है, उसके बाद ही निवेश करना है, क्योंकि अभी मार्केट डाउन ट्रेंड में है, इसलिए कोई भी शेयर्स तुरंत जल्दबाजी में लॉन्ग टर्म के लिए बिल्कुल निवेश नहीं करना है इस वक्त। Stock is trading at eight point eighty two times इस बुक वैल्यू। बुक वैल्यू का नंबर्स इस वक्त थोड़ा सा बढ़ चुका है, आपको ये भी ध्यान रखना है। रही बात इस कंपनी का क्वार्टरली रिजल्ट, तो यहाँ पे कंसोलिडेटेड में आपको दिखा देता हूँ। मार्च के क्वार्टर में कंपनी का एक्सपेंस हुआ 131 करोड़, कंपनी का सेल हुआ है 153 करोड़। तो इस क्वार्टर में कंपनी ने एक बहुत ही अच्छा जंप मारा। ऑपरेटिंग प्रॉफिट में कंपनी प्रॉफिट में रहा बाईस करोड़, जबकि दिसंबर के क्वार्टर में तेरह करोड़ का था, लगभग डबल के आसपास जा चुका है प्रॉफिट के मामले में। यहाँ पे प्रॉफिट बिफोर टैक्स में आप देख सकते हो, इससे पहले क्वार्टर में बारह करोड़ था, यहाँ पे सीधा इक्कीस करोड़ पे आ चुका है। नेट प्रॉफिट इससे पहले क्वार्टर में आठ करोड़ का था, यहाँ पे तेरह करोड़ पे आ चुका है। तो यहाँ पे हाईएस्ट चार पाँच सालों में हाईएस्ट बनाया है इस वक्त, एक बहुत ही अच्छा जंप मारा है। इस क्वार्टर में कंपनी प्रॉफिट में है तेरह करोड़ का। सेम चीज़ अगर ईयर ऑन ईयर देखा जाए तो दो हज़ार बाईस में कंपनी का एक्सपेंस हो चुका है फोर फोर्टी सेवन करोड़ का, ठीक है। और कंपनी का सेल कितना हुआ फोर नाइन्टी नाइन करोड़ का। ऑपरेटिंग प्रॉफिट में रहा कंपनी इस साल में फिफ्टी टू करोड़ का। और अगर आप कंपनी का प्रॉफिट बिफोर टैक्स देखेंगे तो यहाँ पे 41 करोड़ कंपनी शानदार प्रॉफिट में है इस साल में। नेट प्रॉफिट हुआ है कंपनी को इस साल में, आप देख सकते हो बहुत अच्छा जंप मारा है 31 करोड़, जबकि 2021 में ओनली वन करोड़ का प्रॉफिट में था। तो एक बहुत ही अच्छा यहाँ पे आपको नज़र आएगा कंपनी का फंडामेंटल के मुताबिक भी हर चीज़ अच्छा नज़र आ रहा है अब तक के मुताबिक। रही बात कंपनी का, यहाँ पे अगर आप इस कंपनी का बैलेंस शीट देखेंगे एक नज़र तो आपको यहाँ पे लाइबिलिटीज़ में काफ़ी इजाफा नज़र आएगा। 128 करोड़ का इससे पहले साल में था कंपनी के पास लाइबिलिटीज़, यहाँ पे जंप मारा है 161 करोड़ का हो चुका है। फाइनली देखा जाए तो यहाँ पे लगातार ईयर ऑन ईयर बढ़ता जा रहा है, कंपनी का जो एसेट भी बढ़ चुका है, 161 करोड़ का एसेट हो चुका है। तो अगर कैश फ्लो देखेंगे तो इस वक्त कैश कैश फ्लो कंपनी के पास जीरो है। आप यहाँ पे देख सकते हो मार्च 2022 का क्वार्टर के बाद यहाँ पे अपडेट हो चुका है। मैं आपको इस कंपनी का शेयर होल्डिंग पैटर्न दिखा देता हूँ एक नज़र। हालांकि यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे F I S, sorry F I S और डी I S कोई भी नहीं है, लेकिन यहाँ पे प्रोमोटर्स और पब्लिक है और यहाँ पे प्रोमोटर्स का बहुत ही शानदार होल्डिंग है। पचास परसेंट के आसपास प्रोमोटर्स का होल्डिंग है, पचास परसेंट का पब्लिक का होल्डिंग है।
तो दोस्तों अगर आप लॉन्ग टर्म पे निवेश करना चाहते हैं, मैं फिर से कहता हूं, तो आपके लिए एक बहुत ही अच्छा साबित हो सकता है। मैं आपको इस कंपनी का चार्ट पैटर्न को एनालाइज करके दिखाता हूं। इस कंपनी पे आपको मालूम पड़ जाएगा कि आपको इस कंपनी पे कभी निवेश करना चाहिए। तो मैं आपको लेके आ चुका हूं कंपनी के शेयर्स के चार्ट पैटर्न पे। आज के दिन देख सकते हैं यहाँ पे आपको लगभग एक परसेंट के आसपास अपर सर्किट दिया है। मतलब आज के दिन पूरा कंसोलिडेटेड जोन पे बिजनेस किया, ज़्यादा ना ज़्यादा नीचे गया ना ज़्यादा ऊपर गया। वीकली चार्ट पैटर्न के मुताबिक ऐसा लगता है कि कंपनी को एक सपोर्ट मिल चुका है इस हफ्ते में, क्योंकि डाउन ट्रेंड लगातार जारी था। इस हफ्ते में नेगेटिव रिटर्न रहा लगभग डेढ़ परसेंट का। एक महीने का चार्ट पैटर्न के मुताबिक यहाँ पे लगभग पैंतीस परसेंट का नेगेटिव रिटर्न दे चुका है। मैं आपको इसीलिए बोलता हूँ कि किसी भी कंपनी पे निवेश करने का सही समय होना बहुत ही ज़रूरी है, नहीं तो गलत टाइम पे आपको लगातार जब लोअर सर्किट पे जाता है, सस्ता हो रहा है शेयर का प्राइस, तो सस्ता शेयर और भी सस्ता हो सकता है। कंपनी कितना भी अच्छा हो वो कम मैटर करता है, मैटर करता है समय आपका, कौन सी समय पे आप निवेश कर रहे हैं। क्योंकि अभी लोअर सर्किट पे अगर निवेश करेंगे तो ये आपका शेयर, सस्ता शेयर और भी सस्ता हो जाएगा, तो आपका पैसा भी गिर जाएगा, वैल्यू भी गिर जाएगा। मैक्स सिक्स मंथ के मुताबिक यहाँ पे नेगेटिव रिटर्न दे चुका है लगभग बत्तीस परसेंट का। और यहाँ पे छः महीने का हाईएस्ट बनाया था, यहाँ पे आप देख सकते हो जनवरी को बनाया था बीस रुपये के आसपास, बीस के बाद ये एक शेयर का भी ऊपर नहीं गया। छः महीने से लगातार लोअर सर्किट पे जा रहा है, फिर से सपोर्ट में खड़ा होता है, फिर से नीचे आता है, फिर से सपोर्ट लेता है, फिर से नीचे आता है। तो इस तरह से बीते छः महीने में बिजनेस कर रहा है। ठीक है, मैं आपको वन ईयर का चार्ट पैटर्न दिखा देता हूँ। दो सौ दो परसेंट का शानदार रिटर्न आप देख सकते हो यहाँ पे। यहाँ पे हाईएस्ट बनाया था कुछ दिन पहले तेरह रुपया दो हज़ार इक्कीस में। ठीक है, दो रुपये का शेयर तेरह रुपये आ चुका था। उसके बाद फिर से यहाँ पे ऊपर जाने के बाद नीचे आया, धीरे धीरे फिर से ऊपर गया, फिर से नीचे आया। बट अभी जो हाई बना रहा है आप यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे जो हाई बनाया वो इस हाई से छोटा है, फिर यहाँ पे जो हाई बनाया वो इससे भी छोटा है। तो ये आपको चार्ट पैटर्न इशारा करता है कि ये लगातार लोअर सर्किट पे अपना बिजनेस कर रहा है। जब तक सेंसेक्स और निफ्टी को एक सपोर्ट नहीं मिल जाता तो अच्छे अच्छे शेयर्स भी डाउन ट्रेंड पे लगातार जारी रहेगा। दिमाग में डाल लीजिए। जब तक दोस्तों आपको एक अच्छा पॉजिटिव चार्ट पैटर्न नहीं मिलता है सेंसेक्स और निफ्टी की तरफ से, तब तक कंपनी पे, किसी भी कंपनी पे इस वक्त निवेश करने का बिल्कुल भी सही समय नहीं है। यहाँ पे हाईएस्ट बनाया था कुछ साल पहले दो हज़ार उन्नीस में, दो हज़ार उन्नीस में लगभग पैंतीस रुपये के आसपास जा चुका था। पैंतीस का शेयर गिर के यहाँ पे दो रुपये तीन रुपये पे आ चुका था। तो ये हो सकता है आने वाले दिनों में और भी सस्ता हो सकता है, क्योंकि यूक्रेन और रशिया का तनाव अभी तक ख़त्म नहीं हुआ है और वो लगातार जारी है। Max to max chart pattern में देखा जाए तो यहाँ पे पाँच सौ परसेंट का शानदार रिटर्न दे चुका है। ये कंपनी लिस्टिंग हुआ था दो हज़ार अठारह में, ठीक है, डेढ़ रुपये के आसपास। डेढ़ रुपये का शेयर हाईएस्ट बनाया था यहाँ पे चौंतीस का, उसके बाद फिर से गिरा, फिर से दो ढाई रुपये पे आ चुका था, फिर से अभी हाईएस्ट बनाया अठारह बीस रुपये का, उसके बाद अभी नौ रुपये के आसपास चल रहा है। मैक्स फाइव ईयर का चार्ट पैटर्न के मुताबिक भी आपको पाँच सौ परसेंट का शानदार रिटर्न दिखेगा यहाँ पे। तो दोस्तों ये थी हमारा इस कंपनी को लेके आप एक जानकारी, और इसे आप अपनी सॉरी, इस video को आप एजुकेशन पर्पज़ से देखिए, ये कोई बाय और सेल का रिकमेंड बिल्कुल नहीं है, ठीक है। आप निवेश करने से पहले अपनी तरफ से कंपनी का फंडामेंटल को जरूर समझ लेना और अपने मन से निवेश करना। मिलते हैं दोस्तों अगले video में एक और ऐसी ही जानकारी के साथ। हमारी video को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।